जय गौरनिताय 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 जय गौरनिताय। prabhupada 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 जय जय prabhupada. जय जय गुरुदेव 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 जय जय गुरुदेव। निताई गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल निताई गौर हरि बोल। जय कलयुग पावन हरिनाम संकीर्तन यज्ञ के ग्रंथराज श्रीमद् भागवत महापुराण के जय। समावेत गौर भक्त वृंद की जय। निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं sarasvati व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुदीनतारिणे। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवतसेवया। भगवति उत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिके। कृष्णाय वासुदेवाय देवकीनन्दनाय च नन्दगोपकुमाराय गोविन्दाय विश्वम येनेदं लोष्ट्रवत् स्मृतम। जय श्री श्री राधा गोविंद देव भगवान के। इस श्लोक का अनुवाद srila prabhupada जी के द्वारा। srila prabhupada की जय। महाराज अम्बरीश भगवान वासुदेव के तथा भगवत भक्त संत पुरुषों के महान भक्त थे। इस भक्ति के कारण वे सारे विश्व को एक पत्थर के टुकड़े के समान नगण्य मानते थे। श्लोक नंबर अठारह, उन्नीस, बीस तीनों एक साथ है। इसका तात्पर्य prabhupada ने दिए हैं। श्लोक नंबर अठारह, सबे मन krishna पदारविंदयो वाचांसि वैकुंठ गुणानुवर्णने करोर्हरे मंदिर मार्जनादिषु श्रुतिं चकाराच्युत सत्कथोदये मुकुन्दलिंगालय दर्शने दृशो तद्भृत्य गात्र स्पर्शोऽङ्गसङ्गमं घ्राणं च तत्पादसरोजसौरभे श्रीमत्तुलस्यारसनं तदर्पिते पादो हरेर्क्षेत्रपदानुसर्पणे शिरो हृषीकेशपदाभिवन्दने कामं च दास्येन तु कामकाम्यया यथोत्तम श्लोको जनाश्रयारतिः। श्लोकानुवाद एवं तात्पर्य। अनुवाद। महाराज अम्बरीश सदैव अपने मन को krishna के चरण कमलों का ध्यान करने में, अपने शब्दों को भगवान का गुणगान करने में या फिर सीधे भगवान के निर्देशन में भक्ति करनी चाहिए। किंतु गुरु के निर्देशन के बिना अपने आप को प्रशिक्षित कर पाना संभव नहीं है। अतएव श्री रूप गोस्वामी का आदेश है कि आदेश के अनुसार भक्त का प्रथम कर्तव्य है कि वो कोई प्रामाणिक गुरु स्वीकार करे जो उसकी इंद्रियों को भगवान की दिव्य सेवा में सेवा करने में लगा सके। bhagavad-gita सातवां अध्याय पहला श्लोक में भगवान कहते हैं, असंशयम समग्रम मा यथा ज्ञास्यसि तच्छृणु। दूसरे शब्द में, यदि कोई भगवान को पूरी तरह समझना चाहता है तो उसे महाराज अम्बरीश के चरण चिन्हों का अनुसरण करते हुए भगवान krishna द्वारा दिए गए उपदेशों का पालन करना चाहिए। कहा गया है, ऋषिकेण ऋषिकेश सेवनम भक्ति उच्यते। भक्ति का अर्थ है कि इंद्र के स्वामी ऋषिकेश या अच्युत krishna की सेवा में इंद्रियों को लगाना।
ये शब्द इन श्लोकों में प्रयुक्त है। अच्युत सत्कथादये ऋषिकेश पदाभिवंदने। अच्युत तथा ऋषिकेश शब्द bhagavad-gita में भी प्रयुक्त हुए हैं। bhagavad-gita तो साक्षात krishna द्वारा कही गई krishna कथा है और srimad bhagavatam भी krishna कथा है, क्योंकि भागवत में वर्णित प्रत्येक कथा krishna से संबंधित है। ओम अज्ञानं तिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपा कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरु श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांस श्रीरूपं सागरजातं सहगणा रघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणा ललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। नमो ॐ विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते sarasvati देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। वञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्येव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नामिने गौरतुषे नमः। जय श्री कृष्ण chaitanya प्रभु nityananda श्री अद्वैता गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। उपस्थित श्री भक्तों का हार्दिक स्वागत है। सब भक्तों से आशीर्वाद की अपेक्षा करता हूँ। एक्चुअली बड़ा प्रसिद्ध श्लोक है, prabhupada जी ने उनके कई lecture में श्लोक कोट किए हैं, तात्पर्य में विशेष करके bhagavad-gita का 2.61, 62 में और भी बीच में 17 या 16 चैप्टर में ये श्लोक कोट किए तात्पर्य prabhupada जी ने।
तो जो आज का श्लोक है, हम तात्पर्य के अनुसार और श्लोक से कुछ संबंधित चर्चा करेंगे अभी। तो बहुत सुंदर लेसन इस चैप्टर से हमें मिलता है। महाभारत का, महाभारत में विदुर जी धृतराष्ट्र को बता रहे, ये दस श्लोक धर्म का तत्व को नहीं जान पाते हैं। पहला है कि जो नशे में चूर है, इंटॉक्सिकेटेड। दूसरा है जो कामी व्यक्ति है। तीसरा है जो पागल है। चौथा है जो लोभी। पांचवा है क्रोधी। छठवा है जो भूखा है। सातवां है जो ऐसा कुछ गड़बड़ी में जा रहे हैं कहाँ। फिर आठवां है जैसा विचलित। ऐसे दस लोग बताते हैं, दस लोग हैं जो कि धर्म का तत्व नहीं जान पाते हैं, जल्दबाजी में है, और जो भयभीत है, और जो मैड है, मंद पागल व्यक्ति। इन दस व्यक्ति धर्म के तत्वों को नहीं जान पाते। पर हम देखते हैं इस प्रसंग से जब ना नाभाग महाराज जब देखते हैं कि नाभाग महाराज को जब पता चलता है कि उनके भाई लोग ने सारे प्रॉपर्टी बांट लिए, तो क्या करते हैं, उनके पिताजी को आके मिलते हैं और उनके पिताजी बताते हैं कि एक्चुअली आप पढ़े लिखे हो, गुरुकुल से ज्ञान अर्जन करके आए हो, आप जाइए पास में ही अंगिरासी गोत्र का मुनि ऋषि क्या कर रहे हैं, यज्ञ कर रहे हैं। और हर छठवां दिन, क्योंकि कर्मकांड का ये नियम है, अगर यज्ञ पूरे नहीं हो रहा है तो आपको पूरा फल नहीं मिलेगा, तो हर छठवां दिन वो यज्ञ का कुछ मंत्र भूल जाते हैं। तो आप क्या कीजिए, उधर जाके उनको कुछ रिमाइंड कीजिए और श्लोक याद याद दिला दीजिए, उनकी यज्ञ पूरा हो जाएगा। और उनकी यज्ञ कुंड में जितने सारे यज्ञ का खम्बे ले लो या कलश ले लो, आचमन पात्र ले लो, जो अलग अलग सब जो यज्ञ का वेदी, वो सब सोने से बनाया हुआ है। <clears throat> और वो मुनि ऋषि लोग जब अंगिरा ऋषि, अंगिरा गोत्र का जो ऋषि लोग जब यज्ञ पूरा हो जाएगा, वो स्वर्गलोक चले जाएंगे और सारे प्रॉपर्टी उधर ही छोड़ देंगे, आपको सारे प्रॉपर्टी मिलेगा। तो जब जाते हैं और ध्यान से सब सुनते रहते हैं, फिर वो छठवां दिन जैसे कि अंगिरा गोत्र का ऋषि लोग मंत्र भूल जाते हैं, ये देखिए वैष्णव का क्वालिटी होता है। विष्णु जोगी ठाकुर कमेंट में देख-, लिखते हैं, chaitanya महाप्रभु ने रूप गोस्वामी को बोला कि ब्रह्मांड भ्रमित कौन भाग्यवान जीव गुरु krishna प्रसाद पाई भक्ति लता बीज। भक्ति को एक लता से तुलना किया गया है, उसको बड़े वृक्ष से नहीं। तो लता को हमेशा दो प्रोटेक्शन चाहिए, एक है दीनता, दूसरा है मानता। अगर वैष्णव में ये दो गुण है, दीनता और मानता, तो हमेशा भक्ति में प्रगति करते रहेगा। तो ये जो ऋषि थे, नाभाग महाराज का पुत्र नभग, वो जाते हैं और वो छठवां दिन जब वो अंगिरा ऋषि का, अंगिरा गोत्र का ऋषि मंत्र भूल जाते हैं, ये दीन दीनता से बोलते हैं वो अंगिरा गोत्र का मुनि ऋषियों को, अगर आप लोग की आज्ञा हो तो मैं कुछ, मैं जो गुरु से सुना हूँ बताऊँ। तो नभग जैसे बोलते हैं वो मंत्र, उनका यज्ञ पूरा हो जाता है। और पूरा हो जाने के बाद वो मुनि ऋषि लोग बहुत खुशी हो जाते हैं, आशीर्वाद देते हैं। यज्ञ का वेदी जो सोने से बनाया गया था, खम्बा और जो ऊपर का सब टेंट वगैरह सब देते हैं, साथ साथ बहुत आशीर्वाद भी देते हैं और बहुत धन संपत्ति भी देते हैं। तो पर मुझे राधा गोविंद महाराज बोलते हैं, जैसे ही अग्निरा गोत्र का मुनि ऋषि स्वर्गलोक चले गए तो नभग सोच रहे थे कि मैं क्या करता हूँ, सारे जो सामग्री इकट्ठा करता हूँ, ट्रैक्टर वैक्टर बुला के सब मेरे राज्य में लेके जाएगा। <laughs> तो उस समय उत्तर दिशा से एक काला कोट व्यक्ति प्रकट होते हैं, वो बोलते कि ठहर जाओ, ये सारे संपत्ति मेरा है। तो उस समय ये बोलते कि नहीं, मुझे मुनि ऋषि लोगों ने दिए है, आपका कैसे ये संपत्ति हो सकता है? तो इस समय वो कालाकोट बोलते, कालाकोट व्यक्ति कृष्ण वर्ण का व्यक्ति, वो बोलते कि नहीं, ये धन संपत्ति पहले से मुझे मिल चुका है। तो ये बोलते कि ऐसे कैसे? तो बोलते कि नहीं, आपके जो पिताजी है नभग महाराज, उनको आप पूछ के आइए। और जैसे ही ये देखिए महाराज जी बता रहे थे उनके lecture में, आमतौर से देखेंगे विशेष कर जो घर गृहस्थ में फंसे हुए हैं, जो कर्मी लोग हैं, अभक्त है, उनका जीवन का आधा समय और ज़िंदगी भर का आधा इनकम कोर्ट कचहरी में जाता है। ये मेरा संपत्ति है, मेरा घर है, मेरा पैसा है, ये सब। तो ये जो नभग महाराज क्या करते हैं, नभग क्या करते हैं, आगे पिताजी को बोलते हैं नाभग महाराज को, ऐसे ऐसे कालाकोट व्यक्ति आए और बोले कि ये सारे संपत्ति उनका है, पर ऋषि लोगों ने मुझे दिए हैं, तो इसे कैसे समझेंगे? तो उस समय उनके पिताजी बोलते हैं कि वो जो कालाकोट व्यक्ति आए है कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, स्वयं भगवान शंकर जी है, और आप उनके साथ बहस करके बड़ा अपराध किया, जाके उनका क्षमा याचना कीजिए। तो देखिए जो धार्मिक पिता होते हैं, धर्म रक्षति रक्षितः, हम जब धर्म में जीवन जीते हैं देखिए उसका फल क्या, नतीजा क्या निकलता है। तो ये नभग महाराज के कहने पर नभग नाभाग जाते हैं और क्षमा याचना करते हैं शिव जी को, बोलते हैं कि मुझे क्षमा कीजिए, आप इतने बड़े व्यक्ति महत्व, मैं आपके साथ बहस किया। तो इस समय शिव जी प्रसन्न हो जाते हैं, वो बोलते हैं कि मुझे ये आपकी जो दीनता से, मानता से, नम्रता से मैं बहुत प्रसन्न हूँ, मुझे सब कुछ नहीं चाहिए, और आपने धर्म का आचरण नहीं किया, इसलिए जितने सारे संपत्ति है यज्ञ कुंड में आप सब लेके जाइए, साथ साथ मैं और भी देता हूँ धन संपत्ति। और विशेष करके ये वरदान देते हैं, आपका मति हमेशा भगवान कृष्ण में लगे रहे, सबसे बड़ा बेनेडिक्शन। और साथ साथ आपको वो अव्यक्त अव्यय पद प्राप्त होगा जो बड़े बड़े तपस्वी योगी मुनि ऋषियों को मिलता है। तो इनमें से मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, हम जब धर्म में रहते हैं, धार्मिक जीवन जीते हैं, धर्म के साथ जीवन जीते हैं, तभी हमारे जीवन में प्रॉस्पेरिटी फ्लरिश होता रहता है। जैसे कि हम देखते हैं, ये जो नाभाग का, नभग का जो भाई लोग को इतना प्रॉपर्टी नहीं था जितना नभाग को मिला, क्योंकि ये धार्मिक जीवन जिए। उतना ही नहीं, उनसे बढ़कर एक विशेष महान भगवत भक्त जन्म हुए, उनका नाम है अम्बरीश महाराज। इसलिए ये वंश धार्मिक, अगर धार्मिक जीवन हम जीते हैं, धर्म आचरण करते हैं, धर्म को पालन करते हैं, तो हमारे जीवन में यश मिलता ही मिलता है, भले इनिशियल थोड़ा बहुत दुख लगेगा।
कष्ट सहन करना पड़ेगा। तो जो अम्बरीश महाराज की चरित्र हम लोग अभी सुन, आज से आरंभ हो रहा है। अम्बरीश महाराज का जो स्तर क्या था, पहला श्लोक में बताते। वो बोलते कि वो सात द्वीप का राजा थे, फिर भी वासुदेव भगवती तद भक्तेषु च साधुषु प्राप्तो भावम परम विश्वम ये नेतम लोष्ट्रवत स्मृतम। तो इतने सारे होने के बाद भी वो सब आसक्त नहीं थे, उसको एक नगण्य ढेले जैसा समझते थे। और उनका रति किसमें था? भगवान वासुदेव में और साधु में, भगवत भक्तों में। फिर आगे का श्लोक में बोलते हैं प्रभु परीक्षित सुखदेव गोस्वामी, उनका जो शरीर का अलग अलग अवयव, उनको कैसे भगवान की सेवा में लगाए थे। तो इनमें से एक बहुत बड़ा सीख हमारे से साधक के लिए है। srimad bhagavatam का तीसरा स्कंद, तीसरा स्कंद का सत्ताईसवां अध्याय, इस पर कपिल देव माता देवहूति को बता रहे कि प्रकृति का ज्ञान देते हैं, इस प्रकृति कैसे बना है। उस समय कपिल देव माता देवहूति को बोलते हैं, जैसे कि सूर्य का किरण जब जल पर जब, जब सूर्य का प्रतिभा जल पे पड़ता है, पर सूर्य उससे अभिन्न रहता है। सूर्य का प्रतिभा मीन्स जो शेडो ऑब्जेक्ट पानी में गिरता है, पर सूर्य उससे अभिन्न रहता है। वैसे जो सच्चिदानंद आत्मा है वो क्या है, भले इस भौतिक प्रकृति में आता है, परंतु इस भौतिक प्रकृति का नहीं होता है। पर जैसे इस भौतिक प्रकृति में आता है, उसको शरीर में वो प्रवेश करता है, फिर प्रकृति उसका एक शरीर देता है। फिर बाद में तीन गुण की बस में वो कार्य करता है, कभी उच्चतर योनि प्राप्त करता है, कभी निचतर, कभी मध्यमतर। krishna गीता में बोलते हैं कि ऊर्ध्वम गच्छन्ति सत्वतः मध्य तिष्ठति राजसा जघन्य गुणवतिस्ता अधो गच्छति तामसः। ऐसे तीन प्रकार की मीन्स जो योनि से तीन प्रकार की गुण के कारण उसको अलग अलग शरीर प्राप्त होता है। शारीरिक लेवल में वो ठंडी गर्मी का महसूस करता है, मानसिक लेवल में सुख शांति समाधान के अनुभव कर लेता है, अहंकार के लेवल में मान सम्मान की अपेक्षा करता है, बौद्धिक स्तर, बौद्धिक स्तर पर डिस्क्रिमिनेशन डिटर्मिनेशन के ऊपर मीन्स भाव में रहता है। ऐसे अलग अलग योनि भटकता है। विशेष करके जो मन है वो सारे इंद्रिय का सेंटर है। krishna बोलते हैं कि इंद्रियाणि पराण्या हो इंद्रिय परमनः मनस्तसु पराबुद्धि। अगर हमारे बुद्धि स्ट्रांग नहीं है, सत असत विवेक बुद्धि, तो मन के हिसाब से हम कार्य कर लेते हैं। तो हमारे से साधक के लिए विशेष करके जो srila prabhupada ने के जो शेड्यूल डिजाइन किया है, जो मॉडल दिया हुआ है, उसके बारे में हम लोग चर्चा कर सकते हैं। क्योंकि एक मंदिर का सीनियर प्रेसिडेंट वो बता रहे थे मीन्स उनकी भक्त समाज में, फिर बाद में krishna भावनामृत छोड़ के दूसरी कोई संस्था में जाते हैं, फिर उधर भी दोस्त ढूंढते हैं, फिर जाते बाबा जी बनते हैं, फिर बाद में बाबा जी बन के भी जाते हैं, उधर से भी दोस्त दिखते हैं, फिर वृंदावन में अकेले रह के भजन करते हैं, भजनानंदी।
फिर अलग अलग सब जो लताओं से, अलग अलग सब कुंज से radha krishna को ढूंढते हैं। फिर बाद में सोचते हैं अल्टीमेटली अरे भक्ति आने की वो अंदर की बात है, तो कपड़ा भी चेंज कर लेते हैं, शर्ट पहनते हैं, फिर बाद में जब भी ढंग से नहीं करते हैं। तो prabhupada लिखते हैं तात्पर्य में, <clears throat> first class servant of whimsical mind is दुश्मन। जो मन का दास बन जाता है वो दुश्मन हो जाता है, परंतु वही मन अगर गुरु का आश्रय में रहता है वो सुमन बन जाता है। तो इसलिए हमें दुश्मन नहीं सुमन को करना है, क्योंकि bhagavad-gita में krishna बोलते हैं बंधुरात्मनात्मनतस्य येन आत्मना आत्मैव जितः अनात्मनस्य शत्रुता वर्तते आत्मैव शत्रुवत्। अगर हमारे मन को बंधु जैसा हम व्यवहार कर रहा है तो हमें प्रगति करने के लिए मदद करेगा, और वही मन को हम लोग क्या करेंगे, अगर हमारे दुश्मन से हम उसको बिहेव करेंगे, शास्त्र के निर्देश के अनुसार अगर जीवन नहीं जिएंगे, उसका विपरीत जीवन जिएंगे, तो हमें बहुत नीच तक योनि तक ले लेगा, जिससे कि वो साधक का स्थिति। वो साधक क्या करता है, भक्ति से दूर चले जाता है, माया का बहुत लात खाता है। फिर जब भक्त समाज में आते हैं, भक्त उससे दूर रहते हैं, क्योंकि ऑलरेडी ये पॉल्यूटेड हुआ गया, हो गया है, और बाद में हमारे कॉन्शियसनेस की वो पॉल्यूट करेगा, इसलिए भक्त उससे बच के रहते हैं। तो इसलिए हमें ये समझना चाहिए कि हमारे मन को हम जितना krishna से कनेक्टेड रखेंगे उतना हमारे मन स्पिरिचुअली नरिश होगा। जितना माया, माया से कनेक्टेड रहेंगे हम उतना पॉल्यूटेड होते रहेंगे, पॉल्यूटेड होते रहेंगे, इतना दूषित होते रहेंगे। तो कैसे लगाया जाए मन को, तो उसके लिए या महाराज का कोट आप लोगों ने सुना होगा, जैसे कि मछली, वो मछली जैसे ऊपर ऊपर से तैरता है, माया, माया रूपी ईगल आके उसको लेके चले जाता है। मछली अगर डीप पानी में रहेगा तो बच सकता है। वैसे हम भी जितना डीपली krishna कॉन्शियसनेस को प्रैक्टिस करेंगे उतना हम कहाँ बच पाएंगे। तो ये bhagavatam का पांचवा स्कंद में जब रहुगण और जड़भरत की संवाद आता है, उस समय <clears throat> जड़भरत महाराज रहुगण को बोलते हैं, वो बोलते हैं कि भृत्या भृ-, भृतव्य एनम तद अभद्रम वीर्यम उपेक्षाध्यतित्वम अप्रमात गुणैर्हरेषु चरणा हरि गुरु चरणोपासनास्त्रो जाहि बलिकम वयमात्मनः। मन को कैसे कंट्रोल किया जाए, स्वयं जड़भरत रहुगण को उपदेश कर रहे। This uncontrolled mind is the greatest enemy of the living entity. जीव का जो अनियंत्रित मन है सबसे बड़ा शत्रु है। If one neglect it और give it a chance, it will grow more and more powerful and it will become victorious. अगर हम उसको नेग्लेक्ट करते हैं, ध्यान नहीं देते हैं, तो हमारे ऊपर विजय प्राप्त करेगा। Although it is not a factual, it is very strong. ये ट्रूथ है। It cover the constitutional position of the soul. जो जीव का, जो आत्मा का जो स्वरूप स्थिति है उसको कवर कर लेता है। O king, please try to conquer this mind by the weapon of service to the lotus feet of spiritual master and the supreme lord. इस मन को अगर आपको बस में करना है, उसके ऊपर जीतना है, उसके ऊपर माफ करना है, तो हरि गुरु चरण उपासना अस्त्र, अस्त्र जैसे कि हम लोग कुछ काटने के लिए यूज कर रहे हैं, वैसे हमारे जो कर्म बंधन को काटने के लिए हरि गुरु चरण रूपी उपासना अस्त्र द्वारा काट सकते हैं। Do this with great care, और ध्यान से करना चाहिए। या वही कविराज गोस्वामी लिखते हैं कि साधु शास्त्र कृपा यदि कृष्ण उन्मुखी होए, से जीवन निस्तारे माया ताहारे छाड़ाए। कौन सा जीव माया से परे चले जाता है? जो साधु गुरु की, साधु कृष्ण कृपा यदि कृष्ण उन्मुखी होते हैं। तो इसलिए ये जो सारे ये का हम, मैं ये बताना चाहता हूँ कि मन को अगर वश में करना है तो हमेशा स्पिरिचुअली हमें नरिशमेंट, स्पिरिचुअली एनलाइट होना चाहिए। जितना हम लोग आध्यात्मिक मार्ग में आगे बढ़ेंगे, तभी जितना टाइम कृष्ण के साथ देंगे माया से परे चले जाएंगे। माया के साथ जितना टाइम देंगे तो हम लोग ऐसे ऐसे अलग अलग योनि डिग्रेडेशन होते रहेंगे। अभी सेकेंड थिंग हम चर्चा करेंगे, तो फिर गुरु का क्यों आश्रय में जाना चाहिए? तो उसका दो दृष्टि से देख सकते हैं कि साइंटिफिक और दूसरा है हम लोग शास्त्रीय दृष्टि से। साइंटिफिक दृष्टि से इसलिए हमें ज़रूरत है गुरु का। जैसे कि हम देखते हैं, हमने अभी देखा इस एपिसोड में जो वो साधक क्या करता है, जब अपना मन के हिसाब से चलता है तो उनका ईगो, उनकी अथॉरिटी ईगो रहता है, क्योंकि द्वंद्व प्रमाथ विप्रलिप्सा कर्ण पाटव ईश्वर वाक्य नहीं दोष है ये सब। हम लोग है जो हमारे अंदर चार दोष है, और चार दोष के कारण हम लोग क्या कर रहे हैं, हमारे जो ऑथोराइज अथॉरिटी कौन है, हमारा अहंकार है, हमारे ईगो हमें बोलता है ये करो वो करो वो करो। तो जिसके जो साधक क्या कर रहा है, अपना मन का सुनता है, इसलिए उसका पतन हो जाता है। पर वही साधक अगर कोई ऑथोराइज्ड गुरु है, द्वंद्व प्रमाथ विप्रलेशा करना पाटव ईश्वर वाक्य नहीं दोष ये सब, या जो आध्यात्मिक गुरु है उनके अंदर अगर जीवन जीता है तो क्या कर सकता है, इस माया को, इस माइंड को बस में कर सकता है। तो इसलिए हमें अथॉरिटी का इसलिए ज़रूरत है, क्योंकि अथॉरिटी में ये चार दोष नहीं होता है, वो आध्यात्मिक गुरु होते हैं। या शास्त्रों को बताया गया कि क्या एग्जैक्ट वर्ड उसका, अपौरुषेय, मीन्स जो पुरुष में ये चार दोष होता है, परंतु अपौरुषेय भगवान जो कोई साधारण पुरुष नहीं है, इसलिए उनमें चार दोष नहीं होता है। दूसरी हम लोग शास्त्रीय दृष्टि से ये देख सकते हैं, आध्यात्मिक गुरु है कौन, इसके लिए कविराज गोस्वामी लिखते हैं chaitanya चरितामृत में, वो बोलते हैं कि गुरु कृष्ण रूपे होए शास्त्रेर प्रमाण, गुरु रूपे कृष्ण कृपा करे भगवान। तो बोलते कि गुरु कृष्ण रूप होया शास्त्र प्रमाण। शास्त्र ये बता रहा है कि गुरु यानी कि कृष्ण का ही एक कृपा है, कृपा की मूर्ति। इसलिए हम लोग ये विश्वनाथ ठाकुर का जो गुरुवाष्टकम सुबह सुबह गाते हैं, साक्षात हरित्वेन समस्त शास्त्र, सारे शास्त्र बता रहा है कि गुरु स्वयं हरि है। या और हम लोग उसी स्टैंडा में देख सकते हैं, निकुंज युनो रति केले सिद्धि या याली फिर युक्ते क्षणिया। तो बोलते हैं कि जो गुरु है वो क्या करते हैं, राधा रानी का क्लोज फ्रेंड है, सखी है, वो क्या कर रहे हैं, निकुंज में जो राधा कृष्ण की लीलाएं चल रहा है उनको मदद कर रहे हैं। ये है गुरु। मीन्स भगवान कृष्ण पृष्ठाय गुरु उनको भेजते हैं। गुरु का स्तर क्या है और हम लोग चर्चा कर सकते हैं। जैसे bhagavad-gita में कृष्ण बोलते हैं कि मत्ता परतर नान्यत किंचित अस्ति धनंजय मयि सर्वमिदं प्रोक्तम सूत्रे मणि गणाएव। बोलते हैं कि मेरे से बढ़कर कोई है ही नहीं इस दुनिया में, कृष्ण बोलते हैं। पर वही कृष्ण इसी प्रसंग में बोलेंगे नाहम भक्त पराधीन ही अस्वतंत्र एव द्विजः साधु भी ग्रस्त हृदय भक्तिर भक्त जन्म प्रिय। वो बोलते हैं कि मैं गीता में बोलते हैं मुझसे बढ़कर कोई नहीं है, पर भागवत में बोलते हैं कि मेरे से बढ़कर एक व्यक्ति होते, वो कौन होते, अहम भक्त पराधीनो, मुझसे बढ़कर मेरे भक्त होते हैं। ही अस्वतंत्र इव द्विज। बोलते कि हे ब्राह्मण, ये जो दुर्वासा मुनि का एपिसोड आएगा, दुर्वासा मुनि जब वैकुंठ को जाते हैं और कृष्ण का आश्रय मांगते हैं तो कृष्ण बोलते हैं कि ही अस्वतंत्र इव द्विज, मैं अस्वतंत्र हूँ। कृष्ण ठाकुर लिखते हैं कि दुर्वासा मन में सोचते हैं, मैंने सोच रहा था वैकुंठ में कुछ न्याय वगैरह होता रहेगा, पर वैकुंठ में भी न्याय नहीं है, क्योंकि भगवान बोलते हैं कि मैं अस्वतंत्र हूँ। और बाद में भगवान बोलते हैं कि साधु भी ग्रस्त हृदय, मुझे भक्त लोगों ने क्या किया, हृदय में बांध लिए हैं। भक्तिर भक्त जन्म प्रिय, इसलिए मैं खाली भक्त मुझे प्रिय नहीं है, बल्कि भक्त का भी जन है, जैसे कि भक्त की वाइफ है, बच्चे है, पत्नी है, या कोई गुरु है तो उनके शिष्य है। तो ये है गुरु का स्तर। तो इसलिए आध्यात्मिक गुरु के अंदर हम लोग को रहना चाहिए, जिसके द्वारा हमारे रैपिडली प्रोग्रेस होता है। गुरु और है कौन, उनके बारे में bhagavad-gita में, सॉरी भागवत का उद्धव गीता है, उस पर कृष्ण बोलता है कि न तथा मैं प्रियतमः, न तथा मैं न तथा मैं प्रियतम आत्मयोनि न शंकरः। वो बोलते हैं कि हे उद्धव, मुझे आत्मयोनि यानी कि ब्रह्मा जी उतना प्रिय नहीं है, न शंकरः शिव जी भी इतना प्रिय नहीं है। न तथा मैं प्रियतम आत्मयोनि न शंकरः न च संकर्षण। तो उद्धव पूछ सकते तो आपका भाई प्रिय है? नहीं, न च संकर्षण, मुझे संकर्षण भी प्रिय नहीं है। तो फिर है कौन? न श्री, पत्नी भी नहीं है मेरा प्रिय, मुझे लक्ष्मी देवी मेरा प्रिय नहीं है। न तथा मैं प्रियतम आत्मयोनि न शंकर न च संकर्षण न श्रेय नैवात्मा। कृष्ण बोलते कि मेरा शरीर मुझे इतना प्रिय नहीं है, यथा भवान, आप जितना प्रिय हो उतना मुझे कोई नहीं है प्रिय। भगवान बोलते कि इसलिए मेरा भक्त मुझे प्रिय है। ये आगे बोलते हैं जो भक्त है उनमें क्या क्या गुण होता है, क्यों भक्त प्रिय है? वो बोलते कि निरपेक्ष मुनि शांत निर्वैर समदर्शी भी अनुब्रजामि अहम नित्यम पूयत अंघ्रि रेणु भी। निरपेक्ष जो भक्त होते हैं वो इम्पार्शल रहते हैं, किसी का भी साइड नहीं लेते हैं। कोई अगर अप्रिशिएट कर रहा है तो उसके पीछे पीछे नहीं भटकते, कोई अगर इंसल्ट किया मिसबिहेव किया तो उनसे ज़्यादा दूर नहीं भागते।
मुनि वो हमेशा मननशील होते हैं, शांत, हर स्थिति में स्टडी रहते हैं, निरपेक्ष मुनि शांत, निर्वैर समद समदर्शी भी, सबको समान दृष्टि देखते हैं। ऐसा भक्तों के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, अनुव्रजामि अहम नित्यम, हमेशा उनके पीछे पीछे भागता हूँ। क्यों भागते हो? पुयत अंग्री रेणु भी, उनकी चरण धूल लेने के लिए, जिसके द्वारा ये सारे यूनिवर्स को मैं सैंक्टिफाई कर पाऊँ। ये है भक्ति का स्तर। इसलिए हमें ना आध्यात्मिक गुरु को, आध्यात्मिक गुरु सुनरमति एक श्लोक prabhupada कोट करते रहते हैं। तो इसलिए आध्यात्मिक गुरु को कोई साधारण साधारण व्यक्ति नहीं मानना चाहिए। ये स्वयं भगवान की प्रतिनिधि है। और prabhupada लिखते हैं कि ब्रह्मांड भ्रमित कौन भाग्यवान जीव गुरु krishna को कृपा पाए भक्तिलता बीज। तो prabhupada लिखते हैं कि जो गुरु होते हैं इसलिए मीन्स कोई साधारण व्यक्ति को नहीं मिलते हैं, जो भाग्यवान जीव होते हैं उनको वो गुरु प्राप्त होता है। इसलिए एक साधक को गुरु के साथ सीरियसली डील करना इंपॉर्टेंट है, उसके द्वारा प्रगति कर पाएगा। तो भक्त का और क्या क्वालिटीज़ है, इसके लिए कविराज गोस्वामी सॉरी chaitanya भागवतम में वृंदावन ठाकुर लिखते हैं। वो बोलते हैं कि अगर कोई व्यक्ति भक्ति करना चाहता है, krishna भजिबारे जा रहा अच्छी अभिलाष, से भजु का krishna र मंगल प्रियदास। अगर कोई व्यक्ति krishna की भजन करना चाहता है तो krishna की जो मंगल प्रिय भक्त है उनका अगर वो सर्वेंट है तो मुझे प्राप्त कर पाएगा। या नरोत्तम ठाकुर लिखते हैं कि तुम्हारा हृदय सदा गोविंद विश्राम, गोविंद कहे न मरो वैष्णव प्राण। ये आगे बोलते हैं कि krishna से तुम्हारा krishna दिते पार तुम्हारा शक्ति आछे। गुरु में ये शक्ति है कि वो krishna दे सकते हैं। आमी तो कंगाल krishna krishna बोली धाई तो वो पाछे पाछे। पर एक भक्त में वो ग्रीडीनेस होना चाहिए, वो इंटेंसिटी होना चाहिए। हम एक दीन हीन है, नगण्य है और हमें krishna चाहिए। तो महाराज बता रहे थे कि lecture में, वो बोले कि अगर हम लोग मीन्स कल हम चपाती बनारस में सुन रहे थे इसी बात में, वो बोले कि जैसे कोई अगर फ्लाइट का एक्सीडेंट हो रहा है तो इस समय कोई ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि अरे मेरा बैंक बैलेंस का क्या है, ऐसा क्या है, वैसा क्या। अगर ऐसा सोचेगा, ऐसा कभी नहीं कोई व्यक्ति सोचेगा, उसमें वो इंटेंसिटी आएगा कि बाबा बाबा मुझे कुछ भी हो बचना है। तो वैसे हम में अगर वो तीव्रता है जीवन में, मुझे भगवान की भक्ति करना है, सेवा करना है, कितने सारे ऑब्स्टाकल्स प्रॉब्लम्स आए, ताकि वो व्यक्ति प्रगति कर पाएगा। तो ये इसलिए हम इस प्रसंग ये सुनते हैं, कोई भक्त है जो कि गुरु का आश्रय लिया है ताकि वो व्यक्ति क्या प्रकार, वो व्यक्ति क्या क्या कर पाएगा। जैसे कि अम्बरीश महाराज ने भगवान के चरण में भक्तों में आसक्त है, ऐसा स्तर तक पहुंच पाएगा। क्योंकि अभी हम लोग अगर इस नव साधक स्तर पर अगर हम लोग प्रयास करेंगे तो दो चार दिन के लिए भक्ति करेंगे, बाद में गायब हो जाएंगे, है क्या नहीं? क्योंकि साधना भक्त का मीन्स इग्नोरेंस लेवल इतना हाई है। पर जो आध्यात्मिक गुरु क्या करते हैं, हमें उनकी जो सेवा के लगा, सेवा लगा के हमसे भक्ति करवा के लेते हैं, बाद में वही साधना भक्ति बाद में रागानुराग भक्ति के भक्ति में परिणत हो जाता है, होता है।
तो कबीराज उसमें आगे बोलते हैं कि सारे जो जीवों का दुर्दशा क्या है, कृष्ण भूली सही जीव अनादि बहिमुख, अतएव माया दे तारे संसार दुख। जीव कृष्ण को भूल गया, इसलिए माया उसको अलग अलग दुख दे रहे हैं। कबू स्वर्गे उठाए, कबू नरके डुबाए, दंडे जन राजा जन नदीते डुबाए। वो व्यक्ति कर्म के हिसाब, पुण्य कर्म के फल बलबूते पर हेवन प्लांट में एंजॉयमेंट करता है, फिर उनकी पाप पुण्य सिनफुल एक्टिविटी के कारण वो हेलिश प्लानेट में सफरिंग होता है। फिर आगे कृष्ण नित्य दास जीव तहा भूली गेला, यही दोषे माया तारा गलाए बांधिला। क्योंकि जीव कृष्ण को भूल गया, इसलिए माया उसकी गला पकड़ के पनिशमेंट दे रहे, तकलीफ दे रहे हैं। तो इसलिए माया का जय, माया को जय करने का उपाय क्या है, ये पाँच छह श्लोक में बताते हैं। वो बोलते हैं कि साधु शास्त्र कृपा यदि कृष्ण उन्मुखी होए, सेई जीव निस्तरे माया ताहारे छाड़े। अगर साधु और शास्त्र की कृपा से कृष्ण की ओर अगर आगे बढ़ रहा है तो व्यक्ति माया से मुक्त हो पाएगा। चक्रवर्ती लिखते हैं कमेंट्री में, किसी को भी ऐसा ब्लेम नहीं करना चाहिए कि मुझे कृपा नहीं मिल रहा है, नहीं। वो बोलते हैं कि इसी बारिश हर जगह में होता है, पानी में भी होता है, पत्थर के ऊपर भी होता है, पहाड़ में होता है। तो जिसको जितना एब्जॉर्ब करने का कैपेसिटी है उसके हिसाब से पानी उसको उतना मिल पाता है, पत्थर ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहा है। वैसे हम भी अगर हमारे सर्विस एटीट्यूड है, भक्तों में अच्छा गुण देखने के लिए प्रयास करना चाहते हैं, तो हमें वो कृपा को धारण करने का पात्र बन पाता है हृदय में। फिर आगे बोलते हैं, हमें अपना आप को पहचान कैसे करना चाहिए। शास्त्र गुरु आत्मा रूपे अपनारे जानन, कृष्ण मोर प्रभु तात्र जीवर होय ज्ञान। हमेशा अपना जो स्वरूप को पहचानने का, मैं शरीर नहीं हूँ बल्कि आत्मा हूँ। prabhupada बोलते हैं कि उनके lecture में भक्ति मार्ग का प्रारंभिक स्तर है कि हम अपने आप को सोल के लेवल में आइडेंटिफाई करना, फिर बाद में हम जो भी कार्य करेंगे। अगर हम लोग शारीरिक लेवल में रहेंगे तो प्रगति नहीं कर पाएंगे। फिर आगे बोलते हैं कि काम क्रोधेर दास होए तारा लाथी खाए, भ्रमिते भ्रमिते यदि साधु वैद्य पाए, तारा उपदेश मंत्रे माया पिशाची पलाए, कृष्ण भक्ति पाए तबे कृष्ण निकटे जाए। तो इसलिए हम अगर कृष्ण के निकट में जाना है तो जो साधु का उपदेश है उनको स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहिए। सुंदर मैं नोट करके लाया हूँ, समय के हिसाब से आगे बढ़ेंगे। तो एक स्टोरी मैं बताता हूँ कैसे अगर कोई व्यक्ति साधु के उपदेश को जीवन में अपनाता है, अपनाता है, भले ही रजोगुणी हो, कामी हो, क्रोधी हो, बहुत सारे अवगुण का भंडार उसके अंदर भरा हुआ है, फिर वो कैसे प्रगति कर पाता है। तो ये 1100 1200 सेंचुरी का कथा है। उड़ीसा प्रांत में एक राजा हो होके गए हैं। उनका जो नातू थे उनका नाम था अंगद सिंह। वो अंगद सिंह एक विशाल योद्धा थे। कई योद्धा योद्धा मिलके उनको परास्त नहीं कर पाते थे।
तो ये अंगद सिंह क्या करते हैं, एक बार जब कई म्लेच्छ जो योद्धाओं को हरा लेते थे, तो इस समय हम लोग सब india हिस्ट्री में देखते हैं, अकबर, जहांगीर, बाबर, हुमायूं हो, बाद में उसके पहले जब वो नवाब हुसैन शाह वगैरह सब आक्रमण, india को सब आक्रमण किए हैं। तो ये मोहम्मद गजनी का, मोहम्मद घोरी का समय का बात है। तो ये जो मुसलमान सैनिक लोग अंगद सिंह को आक्रमण करते हैं, और अंगद सिंह जयपुर प्रांत का एक राजा का ग्रैंड सन थे। जयपुर मीन्स उड़ीसा में एक जगह है जयपुर। तो ये जो जयपुर प्रांत में जैसे आजकल ISKCON का ब्रह्मचारी लोग घूमते घूमते अलग अलग जगह में सब गीता भागवत प्रचार कर रहे हैं, पहले के ज़माने में जगन्नाथपुरी का जो पंडे लोग भी क्या कर रहे थे, अलग अलग गाँव में जाते थे, उड़िया में उसको भागवत टुंगी बोलते हैं, मीन्स भागवत के ऊपर कई दिन तक कथा करना। तो ये जो अंगद सिंह क्या कर रहे थे, आके एक पंडा का भागवत सुनते थे ध्यान से, <clears throat> और वो कथाकार बहुत सारे से कथा बताया है, पर वो अंगद सिंह का कान में केवल एक ही कथा घुसा, हमारे जीवन में अगर हम भगवान को पाना है, भगवान की ओर आकर्षित होना है, तो हमारे जीवन में जो सबसे कीमती चीज़ें हैं उनको भगवान को देना चाहिए। अगर वो देते हैं तो भगवान की ओर हम लोग आकर्षित हो जाते हैं। तो जो अंगद सिंह क्या करते हैं, ये सेंटेंस सुने थे, फिर इधर मुसलमान राजाओं के साथ युद्ध करते हैं और मुसलमान जो राजा उनको राजाओं को परास्त कर लेते हैं। फिर उनमें से एक मुसलमान राजा था, उनको एक सुंदर बड़ा दिव्य मुकुट देते हैं, और मुकुट मुकुट में एक डायमंड का डायमंड का पीस उस पर लगाया गया था। तो जो अंगद सिंह जब लेके आते हैं तभी वो सोचते हैं, वो महात्मा ने बताए थे प्रवचन में, जो सबसे कीमती चीज़ें हैं जीवन का वो भगवान को देना चाहिए। तो मैं भगवान जगन्नाथ को एक मुकुट देने वाला हूँ। तो उस समय वो जो अंगद सिंह का जो क्या बोलेंगे नाना जी जो राजा थे उस जयपुर प्रांत का, उनको समझ में आता है कि अंगद सिंह को इतना विशाल मुकुट मिला है। तो वो जो महाराज आके बोलते कि अंगद सिंह को, उनकी नातू को, मुझे मुकुट वापस करो, आपको जो मिला है। तो अंगद सिंह बोलते कि नहीं, मुझे ये वो भगवान को देना है, जगन्नाथ को। तो जो ना, नाना जी थे उनकी इतना डिवोटी नहीं थे, वो बोले कि नहीं मैं राजा हूँ, मेरा मेरा वो जो प्रॉपर्टी का ऑनर मैं हूँ, आप मुझे दे दो। तो उस समय वो नहीं देते हैं। फिर बाद में कैसे कैसे क्या करते हैं, वो मुकुट छीन के लेने के लिए प्रयास करते हैं। उसी समय ये जो अंगद सिंह क्या करते हैं, वो मुकुट का जो कॉस्टली डायमंड था उसको निकाल के रख लेते हैं अपने पास। फिर बाद में अंगद सिंह का बहन को उनकी नाना जी बोलते हैं, आप क्या करो, इनकी खाना से पॉइजन जहर डाल के उनको खाना खिला दो। तो उस समय उनकी जो बहन क्या किया, दूसरा दिन जब खाना परोसते थे अंगद सिंह को, उस समय वो रोते हैं और बोल देते हैं इसे। और उसी समय जो राजा का सैनिक क्या करते हैं, आस पास में सब देख रहे थे, उनकी बहन सब बता रहा है। तो उस समय अंगद सिंह क्या करते हैं, खाना नहीं खाता है, भाग जाता है जगन्नाथपुरी की ओर जयपुर से। और उनके पीछे कई सैनिक आते हैं और राजा को समझ में आता है कि अभी वो जगन्नाथपुरी की ओर जा रहा है, तो राजा भी आक्रमण करता है अंगद सिंह को। और उस समय अंगद सिंह क्या करते, देखते हैं कि अभी मैं हेल्पलेस हूँ, ये सारे मुझे पकड़ लेंगे। तो जो डायमंड था उसको पास का एक तालाब में फेंक देते हैं।
और इधर जब राजा को समझ में आता है कि अब इसके पास और डायमंड नहीं है तो इसको मार के कुछ मतलब नहीं है, तो राजा क्या करते हैं, अंगद सिंह को छोड़ देते हैं। फिर बाद में वो अंगद सिंह क्या करते हैं, बड़ी खिन्न दुखी हृदय से जगन्नाथ जी के दर्शन के लिए आते हैं। बोलते हैं कि प्रभु मैंने प्रयास किया आपकी सेवा करने के लिए, पर मैं शायद योग्य नहीं हूँ, इसलिए आप मेरी सेवा स्वीकार नहीं कर पाए। तो जैसे जगन्नाथ जी का दर्शन लेते हैं तो देखते हैं कि जगन्नाथ जी के मुकुट में वो डायमंड लगा हुआ था। तो मेरा कहने का उद्देश्य क्या है, अगर कोई व्यक्ति भले ही रजोगुणी हो, भले ही उनकी वातावरण अच्छा नहीं है, फिर भी अगर भगवान की कथा सुनता है तो उसको सदगति प्राप्त होता है। तो ये कुछ बताया मैं, और एक दस मिनट है मेरे पास, मैं कुछ नोट करके लाया हूँ, जिसकी अम्बरीश महाराज ने भगवान की सब अलग अलग अवय अपने अलग अलग अवयवों को भगवान की सेवा में लगाया था। वैसे हम जैसे साधक हैं, हमारे लिए कैसे वो पॉसिबल है, उनके बारे में हम लोग थोड़ी देर के लिए चर्चा करेंगे। तो ये है आर्ट ऑफ चैंटिंग बुक, आप में से कोई डिवोटी पढ़े भी होंगे, prabhupada के वरिष्ठ शिष्य ने जो किताब लिखे हैं उनमें से वो कोट की है स्कंद पुराण, बाद में गर्ग गर्ग संहिता, मत्स्य पुराण, सरार्थ दर्शन जो कि विश्वनाथ चक्रवर्ती का टीका है भागवत के ऊपर, फिर बाद में आनंद चंद्रिका जो कि चक्रवर्ती ने लिखा है टीका गोविंद लीलामृत के ऊपर, बाद में जीव गोस्वामी का कर पद युगल समृद्धि इस किताब के ऊपर टीका है। तो हम जब भगवान के दर्शन लेते हैं तो हमारे किस किस प्रकार की मीन्स भावना होना चाहिए। तो लिखते हम देखते हैं भगवान की जो चरण में सब अलग अलग चिन्ह होता है, जिसकी राधा कृष्ण के चरण में सब अलग अलग दिव्य चिन्ह है, और चिन्ह क्या है और किसका प्रतीक है, हम लोग क्या प्रार्थना कर सकते हैं, उसके बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे। पहला कि शंख है, तो भगवान की जो चरण में शंख है वो शंख यानी कि विजय का प्रतीक है। जब भी कोई व्यक्ति भगवान के चरण कमल का आश्रय लेता है उसको दूसरी कुछ भय का जरूरत नहीं होता है, जिसकी हम लोग शंख फूकते हैं। उसका अर्थ क्या है, हम लोग ये घोषित करते हैं कि डरो मत, सक्सेस आपके पीछे है। दूसरा है जो शंख है वो क्या करता है, भगवान को नहाने के लिए पानी रखते हैं हम लोग शंख में। तो हम भगवान कृष्ण के चरण में शंख का चिन्ह है उसको ध्यान करते हैं तो आचार्य बोलते हैं हमारे जीवन में जितने सारे पाप है भगवान क्या करते हैं, उनकी जो शंख में पानी है वो सब पानी छोड़ के सारे पाप धो लेते हैं। फिर आगे बोलते हैं कि ध्वजा है भगवान के चरण में। ध्वजा ये प्रतीक करता है कि जैसे कोई व्यक्ति कोई भी चीज़ें को जीत लेता है तो ध्वजा ये करता है, झंडा फहरा घुमाता है, बराबर ना। तो वैसे भगवान बोलते हैं कि आप, भगवान बोलते हैं कि आप डरो मत, मेरे चरण के आश्रय ले लियो ना, ले लिया ना आप, आप माया से जीत जाएंगे। फिर आगे मीन, मीन यानी कि मछली, तो radha और कृष्ण दोनों में मछली का चिन्ह है। तो मछली का चिन्ह ये प्रतीक करता है जैसे ही मछली पानी के अलावा जी नहीं सकता, वैसे जो भक्त होते हैं भगवान के अलावा नहीं जी, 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 नहीं जी सकते। इसलिए कि भक्त को ये लालसा होना चाहिए कि मुझे भगवान के चरण में, चरण में सेवा में लगे रहना है। बाद में ये भी आचार्य बोलते हैं, हमारे mind is like unsteady fish, हमारा जो मन है एक अनस्टडी फिश जैसा, और वो मछली को पानी का जरूरत होता है। वैसे भगवान के चरण, चरण यानी कि वो जल का तालाब है और मन रूपी मछली को उधर लगा सकते हैं। फिर आगे बताते हैं कि जैसे कि मत्स्य अवतार लिए भगवान ने और उनके भक्त प्रियव्रत को प्रोटेक्ट किए, वैसे भगवान बोलते हैं कि आप डरो मत, मैं आपको प्रोटेक्ट करेगा। फिर आगे है भगवान की चरण में कमल का निशान है, तो कमल यानी कि one will success and fortune, एक व्यक्ति यशस्वी बनेगा और उसकी सौभाग्य के उदय होगा। फिर बाद में धनु, धनु ये प्रतीक करता है, धनु क्या करता है, तीर मार के योद्धाओं को परास्त करता है। वैसे अगर हम लोग भगवान के चरण का धनु को याद करते हैं तो हमारे जीवन में जितने सारे समस्या है सब कुछ नष्ट कर लेते हैं भगवान। फिर बाद में अंकुश, अंकुश radha और krishna दोनों के चरण में, चरण में है। अंकुश ये प्रतीक करता है कि जैसे कि हाथी है, हाथी को कंट्रोल करने के लिए हम लोग अंकुश यूज करते हैं, वैसे मन रूपी हाथी को वश में करने के लिए भगवान के चरण में, चरण में स्थित अंकुश हमें प्रोटेक्ट करता है। बाद में हम देखते हैं त्रिकोण है भगवान के, ट्रायंगल है भगवान के चरण में। त्रिकोण का प्रतीक ये है, भगवान बोलते हैं कि आप स्त्री ताप से मुक्त हो जाएंगे, आध्यात्मिक आदि भौतिक आध्यात्मिक क्लेश, अगर मेरे चरण में आश्रय लेंगे तो। या ये भी आचार्य, अ, उनकी ये प्रकट करते हैं, भाव प्रकट करते हैं, कोई जीवात्मा भगवान के चरण में आश्रय लिया है तो तीन गुण है, सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण, उसको विचलित नहीं करेगा। फिर बाद में ये भी बताते हैं कि one should serve Krishna in तन धन मन, तन मन वचन, तन मन वचन के साथ सेवा करना चाहिए एक साधक को, त्रिकोण ये प्रतीक करता है। फिर आगे जौ का दाना, वो भी भगवान के चरण का के निशान है। जौ का दाना ये प्र-, ये प्रतीत है, devotee by serving Lord's lotus feet will attain the opulence. जिसकी जौ का दाना में हम लोग क्या कहते हैं, जिसके पास धन धान्य है वो खुशी में रहता है। वैसे भगवान बोलते हैं कि आप चिंता मत करो, आपके जीवन में ऐश्वर्य की प्राप्ति होगा। फिर आगे by taking shelter of Lord's lotus feet one one death birth cycle become decrease like wheat seed. हम लोग जो जौ का दाना लगाते हैं तो वो नष्ट हो जाता है, वैसे भगवान के आश्रय लेते हैं तो हमारे जो जन्म मूर्ति की चक्र है वो नष्ट हो जाता है। फिर आगे बोलते हैं जो radha krishna के चरण का चिन्ह है, एक है अर्धचंद्र। अर्धचंद्र यानी कि शिव जी का मुकुट पर रहता है। तो भगवान बोलते हैं जैसे कि शिव जी मुझे इतना प्रिय है, अगर कोई व्यक्ति मेरे चरण का स्थित अर्धचंद्र को याद करता है तो वो भक्ति मुझे उतना प्रिय बन जाता है।
फिर आगे ऊर्ध्व रेखा है, दिखा होगा आप लोगों ने भगवान के चरण में एक क्या बोलते हैं, रेखा है जो कि नीचे से ऊपर तक। तो बोलते कि व्यक्ति कितना भी गिरा हुआ हो, मेरे चरण का आश्रय लिया है तो उसको मैं ऊपर उठा लेता हूँ। ऊर्ध्व रेखा का ये प्रतीक है। हाँ, जो भगवान चरण के आश्रय लिया है उसको भगवान ये ले लेते हैं। बाद में भगवान के चरण में कुंभ का एक निशान है, कुंभ या कलश। तो आचार्य उनको उनकी भाव प्रकट करते हैं, जैसे कि कुंभ यानी कि भगवान चरण का स्थित अमृत कलश, वो अमृत कलश कभी नाश नाश नहीं होता है। वैसे कोई व्यक्ति अगर भगवान के आश्रय लिया है तो इसके जीवन में हमेशा यशस्वी बनेगा वो। फिर चक्र, चक्र यानी कि ये बताते हैं कि जीवात्मा का जन्म मूर्ति की जो साइकिल है, डेथ वाला साइकिल, उसको चक्र काट लेगा। ऐसा सुंदर सुंदर थर्टी वन मार्किंग है, तो मुझे लग रहा है कि आप लोग पढ़ सकते हैं आर्ट ऑफ चैंटिंग बुक। अभी समय इधर एंड हो रहा है तो हम इधर रहेंगे। किसी का कुछ कमेंट्स कोट करना है तो बोल सकते हैं आप लोग। srila prabhupada की जय, ग्रंथराज भागवत महापुराण की जय, निताय गौर प्रेमानंदे।